आज की जो रेमेडी है उसके इस्तेमाल से हमारी स्किन हाइड्रेट होगी और उसके बाद जब आप मेकअप करेंगे तो आपका मेकअप बिल्कुल भी स्मच नहीं होगा। ज़रूरी नहीं है कि आप महंगे महंगे प्रोडक्ट ही इस्तेमाल करें।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं Anshu वेलकम करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने channel natural beauty with Anshu में। तो फ्रेंड, आज की जो रेमेडी है उसका मुख्य इंग्रेडिएंट है पोटैटो। पोटैटो हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, दाग धब्बों को रिमूव करता है, हमारे फेस पे ग्लो आता है, उसमें नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारे फेस को क्लीन करती है और ग्लोइंग बनाती है। और बहुत सारे मुझे कमेंट आ रहे हैं कि दी हम मेकअप करते हैं तो हमारा मेकअप काला पड़ जाता है या फट जाता है, बहुत जल्दी स्मच हो जाता है मेकअप। तो आज की रेमेडी अगर आप अप्लाई करते हैं मेकअप करने के आधा घंटा पहले तो आपका मेकअप बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि आज की जो रेमेडी है वो हमारे स्किन को हाइड्रेट करेगी। और जब हमारा मेकअप फटता है उसका मुख्य कारण होता है कि हमारी स्किन बिल्कुल ड्राई रहती है, रूखी सूखी रहती है। इसकी वजह से हम फेस पे कुछ भी अप्लाई करते हैं, जैसे फाउंडेशन वगैरह हो गया, तो इससे हमारा मेकअप थोड़ी देर के बाद ऐसे लाइनिंग लाइनिंग सी पड़ जाती है, मेकअप फट जाता है, जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इस रेमेडी को आप अप्लाई कीजिए। इसे आपको हफ्ते में दो तीन बार नहीं, सिर्फ एक बार आपको अप्लाई करना है। एक बार के अप्लाई करने से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। और यहाँ पे मैं जो भी इंग्रेडिएंट आज इस्तेमाल करूँगी उसमें से आपको कुछ भी बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सबके सब आपके किचन में ही अवेलेबल होंगे। और पिछली जो रेमेडी हमने शेयर की थी उसमें से मुझे दो तीन कमेंट आए थे कि एलोवेरा हमें सूट नहीं करता है। मोस्टली मैं कोई रेमेडी शेयर करती हूँ तो एलोवेरा रहता ही है, तो आज की रेमेडी में मैं एलोवेरा जेल यूज नहीं कर रही हूँ क्योंकि बहुत लोगों को सूट नहीं करता है एलोवेरा जेल। तो चलिए फिर देख लेते हैं कि रेमेडी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी।
तो चलिए हम पहले रेमेडी बना लेते हैं और इसके बेनिफिट्स क्या है और इसे इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं आगे वीडियो में बनाऊंगी, तो लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड, क्योंकि जब हम कोई भी रेमेडी प्रॉपर तरीके से अप्लाई करते हैं तभी जाके हमें उसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। तो आलू को हमने इस तरह से ग्रेट कर लिया है, हमें इसका जूस निकालना है। आप चाहे तो इसे मिक्सी जार में ऐड करके ग्राइंड करके भी इसका जूस निकाल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमें निचोड़ के इसका जूस निकाल लेना है। आप चाहे तो छन्नी की मदद से भी निकाल सकते हैं, बट इस तरह से भी आसानी से निकल जाता है। अब हमें इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है क्योंकि जो आज की रेमेडी है उसके टू स्टेप्स हैं। तो इस तरह से मैं दो पार्ट में डिवाइड कर ले रही हूँ। और यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा चीनी, इसे हल्का सा क्रश कर लेना है। तो जिससे हम अदरक कूटते हैं उसी से मैं इस तरह से कर ले रही हूँ, क्योंकि मिक्सी जार में करेंगे तो पाउडर बन जाएगा, पाउडर नहीं चाहिए हमें, छोटे छोटे टुकड़े ही चाहिए जिससे कि हमारे स्किन पे जो डेड सेल्स है, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, वो अच्छे से रिमूव हो सके इसके इस्तेमाल से। तो ये जो फर्स्ट स्टेप है फ्रेंड, ये है स्क्रब। इसे हम अपने फेस पे मसाज करेंगे एक से दो मिनट तक। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है मिल्क पाउडर, ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। और इसे अच्छे से मिक्स करके हमें रख देना है दो से तीन मिनट तक। और उसके बाद हम यहाँ पे रेडी करेंगे सेकेंड रेमेडी।
जो सेकेंड बाउल में हमने आलू का जूस रखा था उसमें भी मैंने एक चम्मच ऐड किया है मिल्क पाउडर। और उसके बाद हमें यहाँ पे लेना है एक चम्मच के लगभग मुल्तानी मिट्टी। और उसके बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी टर्मरिक। ये वाइट टर्मरिक है, अगर आपके पास नहीं है तो आप किचन वाली हल्दी भी ले सकते हैं, बट थोड़ा सा ही लेना है आपको उसे। तो यहाँ पे देखिए बस थोड़ा सा ही हमने ऐड किया है, हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक चम्मच के करीब हनी। इसके बाद हमें यहाँ पे ऐड करना है rose water. Rose water add करके इसे अच्छे से मिक्स करके एक फाइन सा पेस्ट बना लेना है। हर व्यक्ति का सपना होता है उसकी त्वचा बेदाग हो, चेहरे पे चमक हो। आपको अपने स्किन केयर रूटीन में मिल्क पाउडर का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। यहाँ पे जो भी इंग्रेडिएंट हमने इस्तेमाल किया है सभी बहुत ही पावरफुल है, हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये पूरी तरह से केमिकल फ्री है। मिल्क पाउडर में लैक्टिक एसिड पाया जाता है। लैक्टिक एसिड हमारे स्किन के मिलेनियम प्रोडक्शन को कम करता है, जिसकी वजह से यह हमारी स्किन को फेयर बनाता है, हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करता है, स्किन में नमी बनाकर रखता है, जिससे हमारी स्किन में कभी भी ड्राइनेस नहीं आता है। तो इस तरह से हमें मसाज करना है दो से तीन मिनट तक। और उसके बाद हमें नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश कर लेना है। और जो हमें सेकंड रेमेडी हमने बना के रखी है फेस पैक, इसके बाद हमें उसे अप्लाई करना है। और हमने इस रेमेडी में हनी का इस्तेमाल किया है। हनी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, एजिंग की जितनी भी निशानियां होती हैं उन्हें दूर करने में हमारी मदद करता है। इसके अंदर ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है, साथ ही साथ अगर आपके फेस में एक्ने पिंपल्स की समस्या है तो उसे भी रिमूव करता है। अगर आप अपनी स्किन को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो इस रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल करें। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है, हमारे चेहरे पे झुर्रियाँ, फाइन लाइंस, ओपन पोर्स की समस्या हो जाती है। ऐसे में हमें अपने स्किन की केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। जब हम स्किन केयर नहीं करते हैं तो हमारे फेस पे झुर्रियाँ, फाइन लाइंस आ जाती है, हमारी स्किन डल हो जाती है, बिल्कुल भी ग्लो नहीं रह जाता है हमारे फेस पे। तो हमारा मसाज कंप्लीट हो चुका था। अब मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ जो हमने सेकेंड रेमेडी रेडी करके रखा था। हमें इसे पूरे फेस पे, नेक एरिया पे भी अप्लाई करना है, क्योंकि हम जब सिर्फ फेस पे अप्लाई करते हैं तो हमारे फेस की स्किन फेयर हो जाती है और नेक एरिया की स्किन उसी तरह से रह जाती है। तो जब भी आप फेस पैक अप्लाई करते हैं तो नेक एरिया पे भी अप्लाई करें और इसे रखना है हमें दस से पंद्रह मिनट तक। जब ये ड्राई हो जाएगा तो हमें इसे नॉर्मल वाटर से क्लीन कर देना है। तो मैं यहाँ पे क्लीन करके आप लोगों को दिखा रही हूँ कि कितनी इफेक्टिव है और कितना अच्छा ग्लो आया है मेरे फेस पे। तो आई होप फ्रेंड ये रेमेडी आप लोगों को पसंद आएगी। और मैं ट्राई करती हूँ कि जो भी इंग्रेडिएंट मैं इस्तेमाल करूँ ज़्यादातर हमारे किचन से ही हो। तो मैंने फेस को वॉश किया है और मैं यहाँ पे अब अप्लाई कर रही हूँ। ये गुड वाइब्स का फेस सीरम है, बहुत ही इफेक्टिव है। अगर आपको चाहिए तो मैं इसका लिंक दे दूँगी।
तो आई होप फ्रेंड आज की जो रेमेडी है आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना मेरे साथ में। तो मिलते हैं एक ऐसे यूजफुल रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।